बीते दिनों अत्मान जनक बरताओं की घटनाओं से नाराज सर्पन सची और रोजगार सायकों ने तेवी जनवरी से कलम और कार्याले बंद आंदोलन की चेताओं ने दी है गुरुवार को जनपत कार्याले में इखटा हुए सयूप तो मोर्चा के बैनर तले CEO के नाम ग्यापन सोप कर सुषना दी गई है मोर्चा पदादी कार्यों ने बताया कि 11 जनवरी को मांगो के समर्थन में जिला इस्तरिय प्रदर्शन के दोरान कलेक्टर कार्याले में ग्यापन सोपने पहुचे थे जहां ग्यापन लेने आये अपर कलेक्टर नहीं बास्वा सर्पंच की कॉलर पकड़ ली थी इसके अलावा 17 जनवरी को जिला पंचायत सीओ के द्वारा सर्पंच पंचायत सचीवो एवं रोजगार सहेकों के प्रतिनिदी मंडल से चर्चा के दोरान बढ़वा सर्पंच संग ब्लॉक अधेक्षिर राजकुमार वर्मा से अभद्र विवहार करते वे कक्ष से बाहर क लब्त हैं 12 जन प्रतिनिद्यों पंचायत कर्मियों से अधिकारी दूर्य वेवहार कर रहे हैं इससे आहत होने के साथ ही आक्रोश पनप्रहा है मानसिक दबाव में कर रहे काम मोर्चा पदादिकारियों ने बताय कि वर्तमान में गाउं में जन भागिदारी से काम के लिए अत्यदीक दबाव बनाया जा रहा है इन समस्याओं के निराकरण नहीं होने से काम करने में असमर्थ है तेविस से ब्लॉक एवं जिला इस्तर पर कलम कार्यालाइब बन आंदुलन की शुरुआत करेंगे खरगाउन से ब्यूरो की रिपोर्ट टाकत के नहीं है उन कामों को भी हमारे से दबाव बना कर किया जाता है जिससे सारे सरपंज सच्चु और जियारसों में रोस है और एसी स्थिति में हम लोग कारे करने में सक्सम नहीं है हमारे उपर बिना मतलब मानसिक दबाव के काम कराए जाता है जिससे हमारे एक साथी के उपर इतना दबाव बना कि उन्हें रदे गाज से उनका कल तीन बजे इंडोर देहन्त हो गया जिससे हम सब लोगों में बहुत रोज है लेकिन हमारे उपर उसका दबाव बनाय जाता है जिससे हमारे सबी सरपन्ज सचू जियारोसो में रोज व्यापत है इसी के संबन्द में हमने ग्यापन दिया है अगर हमारी नियाय उचित मांगे नहीं मानी जाती है तो हम 23 तारिक से कलम कारियाले बन अर्ताल करेंगे जो अनिस्टिप काल के लिए रहेगी शक्तिल पठान पंचाए सचू ग्राम पंचाए सोनी पुरा हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें